प्रॉब्लम है डिस्ट्रिब्यूटिव लॉफ यूनियन और इंट्रसेक्शन से मतलएक यानि हम देखेंगे कि अगर हमारे पास तीन सेट्स हों A, B and C और हमने वेरिफाई करना है कि A यूनियन B इंट्रसेक्शन C जी है वो इक्वल होता है A, Union B और इसी तरह से इंट्रसेक्शन का साइन और A, Union C यहीं हमने यूनियन को डिस्ट्रिब्यूट किया है जो सेट्स ब्रैकट के अंदर मौझूद है A, Union B फिर इंट्रसेक्शन का साइन और अगेन A, Union C अब हम लेफ्ट हैं साइड को लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड जो कि है A, Union B, Intersection C तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि A, Union B, Intersection C किसके इक बोलाता है सबसे पहले सेट्स लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 उसके बाद Union and then Intersection के लिए जो कि पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और B और C की इंट्रसेक्शन सेट B है 2, 3, 5, 7, 11, or 13 और इसकी इंट्रसेक्शन लिजाएगी माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, और 2 के साथ तो यह किसके इक बोला जाएगी अब यह सेट आज़ेज लिखतेंगे 1, 2, अब तो 7 और इसकी Union लिजाएगी इन दोनों की इंट्रसेक्शन के साथ अब इन दोनों की इंट्रसेक्शन क्या है? ऐसा Element जो सेट B और C में Common हो यह ऐसे Elements तो सिर्फ एक ही Element है 2 जो के दोनों सेट में मुझूद है सेट B में भी है और सेट C में भी है इसका मतलब है यह सिर्फ आजाएगा अब अगर आप इन दोनों की Union लें तो इसका मतलब है सेट A ही आएगा चुक्के 2 इसके इंदर अड़ी मुझूद है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 यह हमारे पास है Left Hand Side जबके Right Hand Side को अगर हम Fine Road करना चाह रहे है Right Hand Side वो है A Union B इसकी Intersection लेंगे हम A Union C के साथ अब A सेट है उसको सबसे पहले हम लिखते है जो कि है 1 से लेके 7 तक इसकी Union लेंगे हम B के साथ जो कि है 2, 3, 5, 7, 11, 13 उसके बाद हम इस दोनों की Intersection लेंगे A और C की Union के साथ चले हम इनको भी लिखते हैं Again Bracket A है 1, 2, 3, up to 7 और इसकी हमारे पास Union है C के साथ लेंगे जो कि है Minus 2, minus 2, minus 1, and up to चले, 0, 1, and 2 चले जब हम इसको Simplify करते हैं तो इन दोनों की Union की आजएगी इन दोनों की Union होगी 1 से लेके यानि 1 से 7 तक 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 4, 3, 4, 5, 6, and 7 उसके बाद 11, and 13 यानि इस सेट के अंदर सिरफ यही Element बचते हैं इसे तरह से अगर आप इन दोनों की Union ले लें तो वो स्टार्ट होजेगी माइनस 2 से माइनस 2, माइनस 1, 0 उसके बाद आगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 अब इन दोनों की अगर हम intersection करें यानि अगर इन दोनों में Common Element डून दें तो वो कुन से आएंगे देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 चुके 11, 13, A union B में तो है लेकिन A union C में नहीं है जबके माइनस 2, माइनस 1, 0 ये A union C में है A union B में नहीं है तो याज हैगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 यही Common Element है और ये मारे पास क्या है Right Hand Side तो आप देख लें Left Hand Side जो है वो Equal to Right Hand Side है इसका मतलब है कि हमने इस चीस को verify कर दिया कि अगर हम A union B intersection C को Distributive Law के मताबिक A union B intersection A union C करेंगे तो दोनों Sides का answer एक जसा आएगा